Redmi Note 5 Pro के लिए Corvus 7.5 का जो है एक latest unofficial build आया हुआ है हलाके अगर official के गरफ 7.5 में क्या के features मिलते हैं अगर details में आपको जानना है तो ओ आपको जो है official जो review किया तो उसमें आप देख लेना हो मैं description पे आपको दे दूँगा लेकिन इस unofficial वाले में आपको कैसी जो है performance मिलती है बैटरी मिलती है अगर थोड़े जो changes उनके बारे हम यहाँ पर बात करेंगे तो वीडियो को last तक जरूर वाच करिएगा और यह build आता है SDM 660 की तरफ से जिनके कपसरे पोर्टफरम्स और आपको देखने को मिलते हैं Android 12 के भी तो यहाँ पर आपका जो play store है वो भी certified मिल जाता है इन performance कैसी है और आपको यहाँ पर बताऊंगा त्योंकि इसके अंदर आपको overclocked kernel मिल जाता है तो चलिए वीडियो ह स्टार्ट कर ले तो देखते क्या कुछ हमें मिलने वाला यहाँ पर कोर्वस का Android 10 बिल्ड है यह और कोर्वस वर्जन 7.5 ओमें अनुफिशल बिल्ड जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर security patch आपको latest मिलेगा October 2021 का मिल जाता है यहाँ पर और आपका जो kernel है mystic kernel है यह जो कि 7.2 OC kernel है यहाँ कि यह जो है overclocked है आपका 2.21 जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पी ती आपका पूरी तरीके इस overclocked है और Linux भी आपका enforcing मिलता है वही रेवन लायर के बारे में जैसे कि आपको बताए कि यहाँ पर सारे features आपको 7.5 आले मिलेंगा हलाँ कि हमाइस हम नहीं काम नहीं कर रहा चेक किया था तो एप पेस इंफो यह सारी चीज़े काम कर रहे तो इस details में अगर features के बारे में जानना है तो official वाला जो build था उसका review आप description में मिल जाएगा तो आप देख लिए na age lighting यह सारी चीज़े आपको मिल जाती है जो कि काम कर रही है मिलेंस के अंद वही आपको मिलेगा यहां पे तिसलिए दुबारा से सारे features कर नहीं बता रहें कि काफी लंबी बीडियो हो जाएगी तो आपको यहां पे कोशी कर रहा हूं कि ज्याद तर बैटरी फोकस करूंगा performance से सारी चीज़े बारे में और जैसे कि यहां पे settings में थोड़ी सी दिखा पाऊगे और आपका quick settings हो गया जिसमें आपका data users यहां पे बिल्कुल इस तरीके से काम कर रहें कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर में और फिर जैसे कि यहां पे image header header image मिल जाता है तो यह भी आपका काम कर रहें सी तरीके से और फिर column and row है और बाकी brightness letter के settings है traffic indicator जो कि आपका gesture में हला कि कोई दिक्कत नहीं है gesture और navigation बटन दोनों आपके इच्छे से काम करेंगे इनमें कोई भी problem नहीं काफी smooth भी काम कर रहें कि यहां पे आपको problem नहीं होगी और फिर जैसे कि ऊपर में ही आपको pulse भी मिल जाता है अगर आप use करना चाहँ तो उसे भी enable कर पाऊगे ब तो कास्ट आपका बिल्कुल वर्किंग मिलेगा इसके अंदर में अपन नोटिफिकेशन के अंदर जैसे के हम चलते हैं यहां पर यहां पर आपका डिफॉल्ट टैप जो है कोर्वस जो की launcher आपको मिलता हो मैप पर यहां पर कोर्वस की पूरी सेटिंग से मिलती आइकन पै यहां पर यहां पर हाइड एप लोगा पाऊगी launcher के थूँ यह चीज़ आपको मिल जाएगा यहां पर और बाहर बैटरी हो गया बैटरी की सटिंग जैसे कि आपको पहले वाली मिलेगी वही पूरी सेटिंग लेकिन यहां पर बैटरी बेकप किस तरीके से उसकी बात करें यहां पर आपको बैटरी बेकप है करीब आपको टू आवर 50% ब्राटनेस पर बीडियो प्ले करने बाद 76% बैटरी बचीए वह इंट वह फूल ब्राटनेस के हिसाब से बताऊं तो करीब 62 आपके बैटरी जो है 62% मिलने वाली है फिर यहां पर आपका डिस्प्ले का लॉक डिफोल्ट में और फिर यहां पे रोडेशन अटेंशन आपका यह सारी सीजह मिलती है जो कि काम करें सभी और गेम ड्राइवर प्रफेरेंसे भी मिल जाता है यहां से आप जो सलेक्ट कर सकते हो अपना और फिर नीचे आपको डेंसेटी जो कि ऑपसन मिल जाता है सेटेंग मे साउंड के अंदर भी ऐसे कोई सेटेंग ने मिलती है पूरी नॉर्माल ही रहेगी और सिक्यूर्टी में जाओ तो आपको यहां पर फिंगरप्रिंट और फेस अनलोक देखने को सिर्फ मिलता है एप लोग जैसे कि आप लूंचर के थूरू लगा लेना और यहां पर जो फ लिकत आपको नहीं मिलती नहीं फिंगरप्रिंट में नहीं फेस अनलोक में और फिर आपका डिश्टाल वल्विंग का सपोर्ट यह भी आपको मिल जाएगा सिस्टम में जाओ तो यहां पर भी जेस्टर की पूरी सेटेंग से जो कि अल्री दिखा चुका आपको वहीं पर जाएगा से मलता है वहीं आपका डियुक्र आपको पहले की तरह जैसे मिलता था वही आपको वालि मैनेगा आपण करतो है इस पर हलका से भी देखने को मिलता है इसके अंदर में और tap करने के एक हलका से बिल्कुल light सा एक दम यहां पर delay भी मिलता है कभी बाद tap करने के बाद वाकि आपका जो camera बिल्कुल अच्छे से काम करें इसके अंदर कोई भी दिक्कत आपको नहीं मिलती device watermark हो या porter mode हो या फिर आपका पैनरवा mode हो सभी अच्छे दरीगे से काम कर रहे हैं तो इसके अंदर आपको दिक्कत नहीं मिलीगे जो video quality इसके अंदर मिलती है तो आपको यहाँ पे 4K 30 पेस तक की देखने को मिल जाएगी और अगर आप यहाँ पे gcam भी यूज करना चाहता हो तो कोई दिक्कत नहीं आराम से आप यूज कर पाऊगे और अब चलते हैं प्लेश्टोर की तरब तो प्लेश्टोर आपका इसके अंदर बिल्कुल certified रहने वाला है तो आपको दिखा देते हैं यहाँ पे यानि कि आपका जो safety net है इसके अंदर पास है without route आप राम से banking आपस को यूज कर पाऊगे without route में कोई दिकत नहीं आती है 99 तो स्कोर के मामले में कोई भी कमी आपको देखने के हाँ पे नहीं मिलती है और अब बात करें गेम की तो गेम की जो ग्राफिक हो तो फिलाल आपको same normal जैसे की मिलती मिल जाएगी में जो कोरवस की यह दोनों famous है काफी परफॉमेंस के लिए और यहां पर भी जो है परफॉमेंस आपको काफी अच्छी मिलने वाली है यहां पर जादे तर features के मामले में यहां पर focus नहीं करूँगा थोड़ी बूट डिटेल्स बता दूँगा लेकिन अगर आपको बिल्कुल उसमें पता करना है कि 7.5 में क्या कुछ features आपको मिलते है kernel अपका यहां पर और यह सारी चीज़े जो हैं आपको थोड़ी सी यहां पर changes मिल जाती हैं बाकि तो आपको official जैसा ही देखने को यहां पर feel मिलेगा settings के मामले में तो यही सारी चीज़े थी जो कि हमें इसके अंदर मिल जाते और performance जैसे कि आपको बदाया Corvus 5.5 और 10.5 जैसे आपको देते थे उसी type से यहां पर भी performance आपको तगड़ी देखने को मिलने वाले तब आप decide करना कि आपको यहां पर use करना या पर नहीं करना अगर आप performance चाते हो तो काफी ची performance आपको यहां पर मिलेगी Corvus के इस build के अंदर भी बाकि आप तो comment करके अगर कुछ पूझना है तो उसके लिए आप पूछ सकतो कोई दिक्कत नहीं और अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक जरू कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बैल आइगन को प्रेस करके वाल पे कर लिजे ताकि एक लिडियो जब भी अप्लोड करो उसकी भी नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए थैंक्स फो वाचिंग